नमस्कार दोस्तों श्वागत है आपका हमारे YouTube YouTube चैनल चिकिस्षा तत्य विग्जान में दोस्तों होली की रंग में परιοक्त रशायनों का स्वास्त पर बहुत दुस्प्रभाव पड़ता है तो आज हम जानते हैं कि होली के अगर प्रियोक्त रशायन हमारे लिए बहुत दूस्प्रभाव डालते हैं तो हमें किस रंगों से होली खेलना चाहिए दोस्तो आज कल गुलाल में प्रियोक किये जाने वाले केमिकल, डिटर्जेंट और रेट सिर्फ चमड़ी के लिए ही नहीं बलकी आँखो, सांस की नली और बालों के लिए भी खतरनाक साबित हो सकते हैं ऐसा डॉक्टर अनिल कोयल कहते हैं जो सीनिय डर्मटोलजिस्ट है इंडियन आर्ट फाउंडेशन के अध्यक्ष है रंगों में प्रिक्त रशायनों का स्वास पर इतना अधिद उस्पाव पड़ता है कि मैं आपको बिताओं कि बाजारूर आसायनिक रंग मुक्त है जैसे इंजन आयल के साथ ऑक्सीडाइश्ट धातू या अधोगी वर्णकों के साथ मिला कर तयार किये जाते हैं जैसे काला रंग है उसमें लेड आक्साइड पड़ता है जो की गुर्दे की बिमारी लाता है हरा रंग कॉपर सल्फेट पड़ता है जो आँखों में जलन सूजन और अस्थाई अंधत्व लाता है सिल्वर रंग है जिसमें अल्मुनियम ब्रोमाइट पड़ता है जो की कैंसर लाता है नीला रंग में प्रूशियन ब्लू कॉंटेक्ट डर्मेटाइस्ट नामक भयंकर त्वचा रोग लाता है लाल रंग में मर्क्यूरिक सल्फाइड पड़ता है जो त्वचा का कैंसर करता है इसलिए दोस्तो होली खेले परंतूर असायनिक रंगों से नहीं प्राकर्तिक रंगों से जीने आप घर पर आसानी से बना सकते हैं दोस्तो भारती संस्कृति वर्स भर्ष की तेवहारों योँ पर्वों की अनवरस श्रिंखला की बैग्यानी ब्यवस्ता कर दिया वसंतरीतों में आने वाला होली का तेवार कुदने फादरें प्राकरतिक रंगों से होली खेलने का उत्सव है इसका स्वास्त पर उत्तम प्रभाव पड़ता है इन दिनों पलास के फूलों के रंगों से होली खेलने से शरीर में गर्मी सहन करने की सक्ति बढ़ती है तता मानसिक संतुलन बना रहता है साथ ही मौसम परिवर्तन से प्रकुपित होने वाले रोगों से रक्षा होती है परंतु वर्तमान में रासानिक रंगों के अंधा दुन प्रियोक से बिबिन प्रकार की बिमारिये पैदा होती है अतर होली खेले परंतुर आसानिक रंगों से नहीं प्राकृतिक रंगों से जेने आप घर पर आसानी से बना सकते हैं प्राकृतिक रंग कैसे बनाते हैं आपको इसका अगला वीडियो आएगा प्राकृतिक रंग कैसे बनाए इसके लिए आप देखें होली कत्योहार पार्ट टू दोस्तों आपको हमारे वीडियो कैसे लगे वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें शेयर करें और यदि आपके मन में कोई प्रशन ता आप उसे कमेंट द्वारा जरूर पूछें मैं जल्दी रिप्लाइ करने की कोशिस करूँगी धन्यवाद